हम भी अक्सर एक तरह के रोल बना बना के खा खा के थक जाते हैं। आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी मज़ेदार सी recipe लेके आई हूँ ना, जिसे बना के आप एक दफ़ा खाएंगे तो आप हर दफ़ा यही रोल्स बना के खाना पसंद करेंगे। बिस्मिल्लाह करते हैं, recipe को स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मेरा नाम है फ़ातिमा और आप देख रहे हैं FM's Bawarchi Khana. चलिए recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने खूबसूरत से बोल के अंदर पाँच से छः अदद आलू लेने हैं। आलूओं को मैंने बॉईल कर लिया था। बॉईल करने के बाद आपने इनको बोल में शामिल करना है और मैशर की मदद से आपने आलू को मैश कर लेना है। डिपेंड करता है आपने कितनी क्वांटिटी में बनाना है। अगर आपको ज़्यादा रोल्स बनाने हैं तो आप क्वांटिटी को डबल या ट्रिपल भी कर सकते हैं। यहाँ पे आलू को मैंने मैश कर लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ एक पाव के बराबर chicken. chicken को मैंने बॉईल किया था एक काली इलायची डाल के पानी के अंदर, और फिर आपने chicken को श्रेड कर लेना है और आपने डाल देना है बोल में। अब मैंने इसमें शामिल किए हैं दो अदद बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, दो चम्मच हरा धनिया, वन एंड हाफ टी स्पून नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्चें। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, जितना मैंने डाला है इतना परफेक्ट है। एक छोटी चम्मच ज़ीरा धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच चाट मसाला पाउडर। अब आपने इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। ये बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और बनते बहुत ही ज़्यादा यमी है। आप इन्हें बच्चों को भी बना के दे सकते हैं, उनको लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, इफ्तार में भी बना सकते हैं, किसी की दावत कर रहे हैं तब भी बना सकते हैं। हाथों से मिक्स कर लें या मैशर से मिक्स कर लें, it's totally up to you. मैं यहाँ पे हाथों का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि हाथों के इस्तेमाल से ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਜ਼ਾਇਕਾ भी खाने ਵਿੱਚ ਟੁਰ ਜਾਂਦਾ है और चीज़ जो है और ज़्यादा मज़े की बन जाती है। मिक्सचर को जब आप अच्छे से मिक्स कर लें, then आपने हाथों पे थोड़ा सा ऑयल अप्लाई करना है या आप थोड़ा सा पानी लगा सकते हैं। फिर आपने ये मिक्सचर लेना है थोड़ा सा और उसके बाद आपने इसको रोल की फॉर्म में ले आना है, रोल की शक्ल दे देनी है। यहाँ पे आपने अपने हाथों की महारत को दिखाना है। सारा काम ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ है थे। जब आप सारे रोल्स तैयार कर लेंगे, रेडी कर लेंगे, तो आपने इनको प्लेट में रखते जाना है। ध्यान रहे कि आप रोल्स को अच्छे से बाइंड करें, अदरवाइज़ ये खुल भी सकते हैं। अब यहाँ पे आपने रोल्स को कोटिंग करनी है। कोटिंग के लिए मैंने दो अदद अंडे लिए हैं। इसमें वन फोर टीस्पून नमक, वन फोर टीस्पून काली मिर्च का पाउडर डाला है। ब्रेड क्रम्स लिए हैं। ब्रेड क्रम्स नहीं हैं तो डबल रोटी का जो वाइट पार्ट होता है उसको चॉपर में पीस लें और वो आप लगा सकते हैं। अब एक रोल को आप उठाएं, इसको पहले अंडे में कोट करें, then आपने इसको कोटिंग करनी है ब्रेड क्रम्स की। ध्यान रहे कि जो चम्मच आप अंडे में इस्तेमाल कर रहे हैं वो सेम चम्मच आप ब्रेड क्रम्स में इस्तेमाल ना करें, ताकि आपके ब्रेड क्रम्स जो बच जाएं वो ज़ाया ना हो, आप उन्हें नेक्स्ट टाइम फिर से इस्तेमाल कर सकें। तो अंडे की कोटिंग करने के बाद रोल्स के ऊपर मैंने कोट कर दी है ब्रेड क्रम्स की।
इससे ये बहुत ही ज़्यादा शानदार और मज़ेदार क्रिस्पी बन के रेडी होते हैं। इसी तरीके से हम बना के सारे रोल्स रखते जाएंगे। अगर आपके पास टाइम है तो आप बना के इनको 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़ कर लें ताकि ये अच्छे से सेटल हो जाए। लेकिन अगर आपको जल्दी है तो आप उसी टाइम भी बना सकते हैं, जैसे कि मैं बनाऊंगी। मज़ेदार रोल्स हैं, डिफरेंट सी recipe है, इजी सी recipe है और हर किसी को पसंद आती है। तो सारे रोल्स के ऊपर मैंने कोटिंग कर ली है। अब मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल आपका जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आंच को आपने दरमियाना कर देना है और आपने इसके अंदर जो है रोल्स डाल देने हैं। ध्यान रहे ऑयल आपका ठंडा नहीं होना चाहिए, अदरवाइज़ जो रोल्स हैं ये खुल जाएंगे। तो ऑयल को आपने थोड़ा सा गर्म ही करना है। गर्म ऑयल में डालेंगे तो कभी भी रोल्स नहीं खुलते। अब अच्छे से आपने इनको गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेना है। फ्राई करने के बाद आपने इनको निकाल लेना है पेपर टाल के ऊपर, ताकि जितना भी एक्सेस ऑयल है वो एब्जॉर्ब कर ले। अच्छा, इसके अंदर हर चीज़ पकी हुई है, आलू भी chicken भी, तो ज़्यादा ये टाइम नहीं लेते हैं। बस आपने कलर देना है और निकाल लेना है। सर्व करें केचप या ग्रीन चटनी के साथ, ज़रूर ट्राई करें, ज़बरदस्त recipe है। Thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब कर लें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।